Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे जो BTSC JE की वैकेंसीज आई हुई थी बिहार में, वो कैंसिल कर दिया गया था। जो नियमावली है वो भी तैयार कर लिया गया है और फिर से वैकेंसीज आने वाली है। तो क्यों लेट हो रही है और कब तक वैकेंसीज आएगी जो BTSC JE है उसकी वैकेंसी। तो बहुत से लोग अपने अपने चैनल पे खबर फैला रहे हैं कि btech Bihar JE में BTSC JE में btech अलाउ कर दिया गया है, क्योंकि जो btech वाले हैं उन्होंने केस वापस कर लिया गया है। डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या सच में बिहार जेई में btech अलाउ हो गया है BTSC JE में, या फिर कुछ और रीज़न है जिससे कि btech वाले ने अपना केस वापस कर लिया है। क्योंकि btech वाले ने केस किया था कि बिहार अदर स्टेट में जैसे झारखंड हो, यूपी हो, हरियाणा हो, मध्य प्रदेश हो या फिर राजस्थान हो, फिर सेंट्रल एसएससी जेई की बात करें तो सभी स्टेट में और सेंट्रल में भी दिल्ली की बात करें तो junior engineer के पद के लिए, और सुप्रीम कोर्ट ने उत्तराखंड में भी के लोगों को भी एक बार बोला था कि उच्च डिग्री जो है वो मीन्स छोटे पद के लिए, जो junior engineer के पद के लिए वो ये नहीं है कि मीन्स ख़राब नहीं है, गुणवत्तापूर्ण होना चाहिए कि छोटे पोस्ट के लिए अगर बड़ा डिग्री है तो वो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करना चाहिए। तो एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे कि अदर स्टेट में जेई btech अलाउ है तो btech वाले केस किए थे, फिर वापस क्यों ले लिए हैं, क्या सच में btech को एलिजिबल कर दिया गया है BTSC JE में। इससे हम लोगों को जो जेई लोग हैं, मतलब डिप्लोमा वाले हैं, क्या डिफेक्ट्स होगा अगर अलाउ कर दिया गया है। डिटेल्स में एक एक करके हर एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल ENGINEER MIND को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड जितनी भी जॉब अपडेट्स हो वो सबसे पहले आप तक आसानी से पहुँच सके। क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से आपका अगर BTSC JE की बात करें तो उसकी जो वैकेंसीज आएगी और उसका जो सिलेबस रहेगा उसका भी सिलेबस मैं आप लोगों को कवर करवाऊंगा। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। BTSC JE की हम लोग बात करें तो 6000 के पदों पे कुल वैकेंसीज आई हुई थी, जिसमें कि 2-3 बार रिजल्ट भी आया फिर कैंसिल हुआ। तो अब हम लोग बात करते हैं क्या बिहार में junior engineer के लिए btech अलाउ कर दिया गया है। btech अभी ऐसे दोस्तों अभी btech एलिजिबल के लिए ऐसा कोई भी इंफॉर्मेशन या खबर नहीं आई है, क्योंकि अभी तक जो केस था btech वालों के द्वारा वो सिर्फ वापस लिया गया है। और क्यों वापस लिया गया है इसका कोई पता नहीं है। बहुत से लोग बोल रहे थे कि डब्ल्यू आर डी या फिर और से जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने बोला कि आप लोग केस वापस ले लीजिए, हम btech को अलाउ कर देंगे। अगर ऐसा रहता तो फ्रेंड्स नियमावली जो बना है तो नियमावली में ही अलाउ कर दिया रहता कि अब नियमावली बन ही रहा है तो चलो उसमें btech को एलिजिबल कर देते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अभी सिर्फ केस को वापस लिया गया है और केस को क्यों वापस लिया गया है ये अभी कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो बहुत से लोग खबर फैला रहे थे कि btech को एलिजिबल कर दिया गया है, तो अगर किया भी गया है बाय चांस तो ऐसा अभी कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है। पहले से आप कैसे के केस हो सकता है कुछ और रीज़न से वापस लिया गया होगा, हो सकता है कि उन लोगों के पास जो बजट है वो उतना नहीं होगा, तो ऐसा भी हो सकता है, या फिर कुछ और रीज़न हो सकता है जिसके वजह से केस को वापस ले लिया। इसका मतलब ये नहीं है कि btech को अलाउ कर दिया गया है BTSC JE में। अब ये तब तक पता चलेगा जब तक कि कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ जाता। अभी कहीं से भी ऐसा कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है जिससे ये पता चल सके कि Bihar BTSC JE में junior engineer के पोस्ट पे btech को अलाउ कर दिया गया है। हालांकि ये ज़रूर है कि btech वाले केस को वापस ले लिए हैं, लेकिन रीज़न क्या है वापस लेने का, ये नहीं कि मतलब चीफ सेक्रेटरी जो है, डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी जो हैं, उन्होंने बोला कि आप केस वापस ले लीजिए, हम btech को अलाउ कर देंगे जो वैकेंसी आएगी। तो ऐसे नहीं होता है दोस्तों, जब नियमावली बनती है तो उसी में btech को अलाउ किया जाता है। जो गैजेट का प्रकाशन होता है उसी में अगर कुछ अमेंडमेंट किया जाता है उसके साथ ही अमेंडमेंट किया जाता है। एक ही चीज़ को बार-बार अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता है क्योंकि कैबिनेट से स्वीकृति लेना पड़ता है इस चीज़ के लिए। तो आपको बता दें कि अभी btech वाले जो केस वापस लिए हैं इसका मतलब ये नहीं कि btech को अलाउ कर दिया गया है। कोई डब्ल्यू आर डी के सेक्रेटरी से बात कर लिया कि हाँ btech अलाउ हो गया है, वापस कर लो आप केस, या फिर आर सी डी की या बहुत सारे डिपार्टमेंट है, पी एच ई डी का, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हो सकता है कुछ रीज़न हो जिसके वजह से केस को वापस लिया गया है, और ऐसे आप नहीं बोल सकते हैं कि केस को वापस लिया गया तो btech अलाउ कर दिया गया। और अगर कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है तो मैं आपको ज़रूर बतलाऊंगा। तो इसलिए आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कि btech अलाउ हो गया है, और btech वाले भी ये टेंशन मत लीजिए कि अब जेई में अलाउ हो गया है तो खुश मत होइए, क्योंकि अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं हुआ। मैं किसी के ना ही जेई के अगेंस्ट में हूँ और ना ही btech के अगेंस्ट में हूँ, मैं दोनों के फेवर में हूँ। जो भी वर्क होगा दोनों के लिए बेस्ट होगा। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी ऐसी कोई रिमर ना फैलाएं कि btech अलाउ कर दिया गया है जेई के लिए, क्योंकि बहुत डिफेक्ट होती है। ऐसे में लोग प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं और बहुत से लोग प्रिपरेशन करना छोड़ देते हैं कि अब तो हमारा सिलेक्शन नहीं होगा क्योंकि इतना भीड़ हो जाएगा अब। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पेशेंस बनाए रखें और ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन होता है, मिलता है तो मैं आपको ज़रूर बतलाऊंगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो और लाइक करो।